बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय, सतगुरु महाराज की जय, पन्ना धामी की जय, सब सुंदर साथी की जय। प्रणाम जी सुंदर साथ जी, आप सभी सुंदर साथ जी के धाम हृदय में विराजे श्री राज श्यामा जी के चरणों में शत शत नमन। पिया जी के चरणों में फिर फिर सिजदा। सुंदर साथ जी, आप श्री राजीव श्यामा जी की अपार मेहर की श्री परिक्रमा ग्रंथ की शोभा को दिल में लेने का प्रयास कर रहे हैं। हमारे सतगुरु महाराज श्री जवाहर दास महाराज जी की टीका के प्रकाश में चशनी सम्राट हमारे सतगुरु महाराज श्री जवाहर दास महाराज जी। तो आइए सुंदर साथ जी प्रारंभ करते हैं धनी की मेहर से। प्रकरण नंबर तीस और चौपाई नंबर फोर्टी फाइव से आज आगे बढ़ना है। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारी कीजिए। इत घाट नारंगी पहुंचिया, दो तरफों इत बट घाट निकुंज ले, इन हद से आगो चलत, इन हद से आगो चलत। तरफ बाई शोभा ताल की, बीच चांदनी चारों घाट, जल वन मोहल पाल की, अति शोभित है ए ठाट। कुंज निकुंज के बाईं ओर होचकोसर ताल की शोभा है। जल के अंदर टापू महल की चांदनी से शोभित है और पाल पर चारों दिशाओं के चार घाट हैं। यहाँ पर जल, वन और महलों की शोभा है। सुंदर साथ जी, कल हमने बट पीपल की चौकी की शोभा देखी थी कि श्री रंग महल की दक्षिण दिशा में बट पीपल की चौकी की अपरंपार शोभा अगिन कोण और नृत्य कोने के मध्य जो धाम के पंद्रह सौ मंदिर हैं या पचास हांस गए, उनके सामने बट पीपल की चौकी आई। आड़ी खड़ी नहरों के दरमियान चौक बनते हुए और एक एक चौक लगभग एक मोटा हिसाब लेवे सौ मंदिर का लंबा चौड़ा, चारों दिशाओं में नहरी, चारों कोनों में चौबच्चे, ठीक मध्य कमर भर ऊँचे चबूतरे पर एक वृक्ष का विस्तार।
उन वृक्ष का तना ही एक मंदिर की लंबाई चौड़ाई लिए, उन वृक्ष का विस्तार, उनमें चारों दिशाओं में दरवाजे, और इन वृक्षों ने आपस में मिलान किया, एक बट एक पीपल, एक बट एक पीपल, तो दो दो रंगों की मेहराबें, आधी बट की आधी पीपल की, और कैसे एक रस होती। और उन बड़ी मेहराबों में महाबिलन हिंडोले, जिन एक एक हिंडोले में आप श्री राज श्यामा जी और सखियाँ झूलती हैं। ऊपरा ऊपर इनकी चार भूमि, प्रथम भूमिका ने जो पहली हार वृक्ष आए हैं उन्होंने आगे बढ़कर बाईस हाथ की ऊंचाई लेकर झरोखों से मिलान किया है, ऊपरा ऊपर छज्जों से मिलान हुआ है। और कल हमने ये भी देखा कि यहाँ पे जो बट घाट आया है, बट घाट से उतरते हैं तो कुंज निकुंज प्रारंभ हो जाता है। पुखराजी रोज पार करेंगे, उसके बाद कुंज निकुंज प्रारंभ हो जाएगा। और ये कुंज निकुंज किस तरह से, ये देखिए बट पीपल की चौकी के दक्षिण में बड़ोवन के पांच वृक्ष, मैं जूम कर रही हूँ, ये बड़ोवन के पांच वृक्ष, इन वृक्षों का आपसी अंतर है सवा सौ मंदिर का। तो चार वृक्षों के मध्य सवा सौ मंदिर का चौक, ये देखिए जैसे ये पांच वृक्ष जा रहे हैं, ये मान के चले अपन पांच वृक्षों की हार है, इस तरह से जा रही है। तो चार वृक्षों के मध्य ये एक चौक बन गया ना, ये दूसरा चौक। तो इनके अंदर जो चौक बने हैं, इन चौकों में ही कुंज निकुंज प्रारंभ हो गया है, क्योंकि सवा सौ मंदिर के लंबे चौड़े चौक बने। अब ये बड़ोवन के वृक्ष देखो, बट पीपल के पश्चिम तरफ भी आ रहे हैं, फिर फूलबाग के दक्षिण से होते हुए यहाँ बीच में दिखा रखे हैं कि जैसे यहाँ पे फूल नूरबाग अलग हो गया, अनवन अलग हो गया, ऐसा नहीं है, बिल्कुल साथ जुड़े हुए हैं। जो फूलबाग की ग्यारहवीं नहर है वही अनवन की पहली नहर है। तो अनवन के दो तीन बगीचों के बीच में से बड़ोवन के वृक्ष वापस निकलते हुए इन बड़ोवन में समा जाते हैं। अब हमने कल ये भी देखा कि किस तरह से कुंज निकुंज का पसारा, ये देखिए इन स्थान पर भी कुंज निकुंज है, अनवन के दक्षिण में, धूपदलीचा के दक्षिण में, और यहाँ पर देखिए जब पश्चिम की चौगान से लगता हुआ जवेरों की नहरों के साथ से होता हुआ कुंज निकुंज अक्षरधाम के पूरब तरफ पहुंचा है। अक्षरधाम का जो पूरब दिशा का दरवाजा है, ये जो मध्य रोस है, इन रोस के इस तरफ तो कुंज निकुंज और इस तरफ बड़ोवन मधुवन महावन। तो कल इन शोभा को दिखला के अब नजर पहुंचा रही हैं कि आप दक्षिण में चलो। श्री रंग महल है, रंग महल के दक्षिण में हमने बट पीपल की चौकी देखी, फिर कुंज निकुंज का पसारा भी देख लिया। अब रंग महल के ठीक दक्षिण में साढ़े चार लाख कोस की दूरी पर होश कोसर ताल शोभायमान है। एक बार चौपाई देखते हैं वापिस। ये देखिए, तरफ बाई शोभा ताल की, बीच चांदनी चारों घाट, जल बन माहौल पाल की अति शोभित है ठाट। इन एक चपई में होश कोसर ताल की संपूर्ण शोभा धनी समाहित करते हुए कि कुंज निकुंज में हम श्री रंग महल में देखेंगे, रंग महल की तरफ से लेते हैं तो साढ़े चार लाख कोस की दूरी पर कुंज निकुंज वनों के मध्य, यानी ये जो होश कोसर ताल आया है इसको घेर के कुंज निकुंज वन आए हैं। यहाँ पे होश कोसर ताल की शोभा है। जल के अंदर टापू महल है, उनकी खुली चांदनी है और चारों दिशाओं में घाट हैं। जल की, वन की, मोहलातों की अपरंपार शोभा है। नक्शे से देखते हैं। श्री रंग महल, रंग महल की ठीक दक्षिण दिशा में, यहाँ थोड़ा ऊपर नीचे नजर आता है पर ठीक दक्षिण दिशा में होश कोसर ताल और इनको घेर कर कुंज निकुंज वनों की अपरंपार शोभा, फूलों की अपरंपार सुगंधी। ये देखिए, ठीक मध्य टापू महल, तीन भूम चौथी चांदनी, घेर कर विशाल जल राशि, जल रौस, फिर चौरस पाल पर चारों दिशाओं में घाट, पूर्व दिशा में सोलह देरी का, उत्तर दिशा में या यूँ कहे रंग महल की तरफ नव देरी का, इस तरफ तेरह देरी का और पश्चिम में झुंड का घाट। टापू महल की शोभा नजदीक से। तो इन शोभा को निहारें। एक पिक्चर और निकालती हूँ, एक प्रदर्शन कि होश कोसर ताल की अति सुंदर शोभा को दिल में बसाएँ कि किस तरह से होश कोसर ताल की सुंदर शोभा आई है। सबसे पहले तो देखिए घेर कर कुंज निकुंज वन, कितने रंगों के कुंज निकुंज वन, नक्शा भी खुल रहा है।
घेर कर कुंज निकुंज वन, अनंत रंगों का फूलों का पसारा, निकुंज गोल, कुंज चौरस। ये देखिए, है ना, कितना कुंज निकुंज वनों की अपरंपार शोभा, रेती का नूर, यहाँ बड़ों वन के वृक्ष। अब यहाँ पे होचकोसर ताल श्री रंगमहल की ठीक दक्षिण दिशा में साढ़े चार लाख कोस की दूरी पर। अब होचकोसर ताल को मुख्यतः अपन तीन पार्ट्स में देखते हैं। ठीक मध्य देखिए टापू महल, ये देखिए तीन भूम चौथी चांदनी, एक कमल के फूल की भांति खिला, चौसठ पाखड़ी का कमल का फूल। आसमान की ऊंचाइयों में, तख्तरवा में पशु पक्षियों की असवारी करते समय जब यहाँ नजर करें तो एक चौसठ पाखड़ी का कमल के फूल की भांति खिलता हमारा ये टापू महल। चौसठ पहल चौसठ फूल की पाखड़ियों की तरह। यहाँ गुर्जों के मध्य वनों की भी शोभा आई है, तो अनंत रंगीनियां लिए ये टापू महल। फिर घेर कर विशाल जल राशि, लगभग 5750 मंदिर, थोड़ा हो सकता है गिनती ऊपर नीचे हो, 5750 मंदिर याद आ रहा है, इतने मंदिर में घेर कर जल है, तो कितनी विशाल जल राशि। अति उज्जवल गहरा गंभीर जल। यमुना जी जब इसमें समा रही हैं, उन पूरब दिशा में वो जल की तेज धारा कैसे आके इसमें मिलती हुई, जल की उठती लहरें, और प्रत्येक हांस में 128 हांस गए, प्रत्येक हांस में जल की शोभा, उनमें खिले कमल कैसे जुदी जुदी शोभा से, जुदी जुदी रंगत से खिलते हुए। और फिर जल रौस, जल रौस पर भी सुंदर बैठ के। तो एक हिस्सा तो हम देखते हैं टापू महल, दूसरे हिस्से में चौरस पाल। चौरस पाल की चारों दिशाओं में देखें, पूर्व दिशा में सोलह दरी का घाट, पश्चिम दिशा में झुंड का घाट, उत्तर में नवधेरी, दक्षिण में तेरह देरी। नवधेरी, झुंड का घाट और तेरह देरी का घाट, ये घाट जो है ये तीनों ही एक्चुअल में झुंड के घाट हुए, क्योंकि ये वनों से बने हैं। घेर कर जो वन आ रहे हैं, इस वन से, इस वृक्ष से ये वृक्ष 500 मंदिर की दूरी पर है, लेकिन यहाँ पर इन तीनों घाटों में वृक्ष नजदीक नजदीक आए हैं, तो वृक्षों का झुंड हुआ है। क्योंकि नवदेरी का घाट देखिए, तेरह देरी का देखिए, झुंड का घाट देखिए, ये तीनों घाट फूलों की, पत्तियों की, फलों की अपरंपार शोभा से खिलते हुए।
और इन तीनों तरफ से ये देखिए घाट की सीढ़ियां भी उतरती हुई। तो पहले हिस्से में तो घाट, दूसरे हिस्से में वृक्षों की दो हारें, तीसरे हिस्से में घेर कर देहोरियां, 128 देहोरियां। और ये देहोरी आई है जहाँ दो पहल मिल रही हैं, तो एक एक देहोरी में दो दो पहलों की झलकार। ये देखिए जहाँ हांस के पहल मिल रहे हैं, दो कोने मिल रहे हैं, उनमें आधी देहोरी इस हांस में, आधी देहोरी इस हांस में, तो दो दो रंगों में जगमगाती ये देहोरी। और फिर तीसरे हिस्से में ढलकती पाल, जिनमें संक्रामक सीढ़ियां आ गई, वृक्षों की दो हारें आ गई और पश्चिम तरफ चबूतरे और देहरी की शोभा आती है। तो ये अपरंपार शोभा भोजकोसर ताल की अति सुंदर शोभा। एक नजर में हम शोभा देखें, खुद को महसूस करें ऊंचे आसमान में भोजकोसर ताल के ऊपर, और भोजकोसर ताल की ओर धनी नजर करवाएं तो ठीक मध्य चौसठ पाखड़ी सा खिलता कमल के फूल की तरह प्रकाशित टापू महल, अनेक रंगों की आभा से एक एक पहल उनका जुदी जुदी आभा जुदे जुदे रंगों से सजता, घेर कर विशाल जलराशि भी उन्हीं रंगों में सजती हुई। कितने उसमें कमल दल खिलते हुए, चारों घाट छूटक देहोरियां और जो कटीपाल की छोटी देहोरियां हैं। और ये जो शोभा आई है, घाट कहें, देहोरियां कहें, कटीपाल कहें, ये जल रोस कहें, इन सब के ऊपर वनों की शीतल छाया है। और धनी ने जब दीदार देना है तो वृक्ष अपनी छाया समेट लेंगे, वनों की शीतल छांव है। भोजकोसर की संपूर्ण शोभा एक सुंदर मंडप के तले, वृक्षों की शीतल छांव के तले। कुंज निकुंज वन का मिलान हुआ, पुखराजी रोस से, पुखराजी रोस ने ढलकती पाल से मिलान किया, ढलकती पाल ने चौरस पाल से, और इनकी छतरी जल चबूतरे तक। तो वृक्षों की एकल शीतल छाया तले भोजकोसर ताल की अपरंपार शोभा। तो इन चौपाई का विस्तार धनी ने जो करवाया, तरफ बाई शोभा ताल की, बीच चांदनी चारों घाट, जल वन मोहल पाल की अति शोभित एक ठाट।
भोजकोसर ताल की शोभा दक्षिण दिशा में कुंज निकुंज वनों के मध्य, जल के अंदर टापू महल की चांदनी, पाल पर चारों दिशाओं में चार घाट, यहाँ पर जल की, वनों की, मोहलातों की, चौरस पाल के तले पाल अंदर मोहलातों की भी शोभा आई है। और एक एक द्योरी को देखें तो वो भी एक मोहलात की भांति ना, जो घेर कर हमने तीसरे हिस्से में द्योरियाँ देखी, ढाई सौ मंदिर की लंबी चौड़ी वो द्योरी है। तो एक एक थंब का विस्तार मोहलात माफक, एक एक द्योरी मोहलात माफक। फिर जहाँ कटीपाल की सीढ़ियाँ आई हैं वहाँ छोटी द्योरी, वो भी सौ मंदिर की लंबी चौड़ी, तो वो भी मोहलात माफक। सोलह धेरी का घाट भी नगों की मोहलात माफक, नव धेरी, तेरह धेरी और झुंड का घाट फूलों के महल की तरह। तो कितनी शोभा यहाँ पर अपने भोजकोसर ताल की। कई मोहल माणिक वन पहाड़ के, कई नहरी मोहल बन, मोहल पहाड़ कई सागरों, फिर आए दूब बन अन। इन भोजकोसर ताल के दक्षिण की ओर चलते हैं तो कुंज निकुंज के किनारे और जवेरों की नहरों के साथ लगते चौबीस सांस मोहलात की शोभा आई है। फिर जवेरों की नहरों का फिरावा और फिर ठीक दक्षिण दिशा में जहां हम चल रहे हैं श्री रंग महल, श्री होशकोसर ताल, श्री चौबीस सांस का मोहलात और श्री माणिक पहाड़, ठीक उसी सीध में माणिक पहाड़। आगे वन की महलें, कई नहरें, छोटी रांग और सागर, जहाँ पहाड़ समान महल आए हैं, सागर समान महल। और ये सब शोभा देखते हुए अब रंग महल की पश्चिम दिशा में पश्चिम की चौगान देखते हुए धूप दुलीचा तक आत्म पहुंचती है। ये देखिए सुंदर साथ जी, भोजकोसर ताल की शोभा देखकर दक्षिण की तरफ चलें तो कुंज निकुंज के किनारे, यहाँ थोड़ा सा लगता हुआ नजर नहीं आ रहा, लेकिन कुंज निकुंज के बिल्कुल किनारे और इधर ये जो जवेरों की नहरें हैं उनसे लगती ये अपनी चौबीस हांस की मोहलात आई है।
अब ये जो घेर कर जो महानद आई है, इस महानद का जल दोनों तरफ से इकट्ठा होके इस जवेरों की नहरों में जाके समाता है। तो बिल्कुल जवेरों की नहरों के साथ लगते होश कोसर के दक्षिण में कुंज निकुंज किनारे ये अपनी चौबीस सांस मोहलात की शोभा आई है। फिर ये जवेरों की नहरें और ये आ गया माणिक पहाड़। माणिक पहाड़ की शोभा, ऊंची अत्यंत माणिक पहाड़ की सुंदर शोभा, बारह हजार मोहलातें, फिर ऊपर टापू महल घेर कर भूम दर भूम उतरती जल की धारा। इन शोभा को यहाँ से देखते हैं। ये देखिए चौबीस सांस की मोहलात। पहले चौबीस सांस महल की शोभा देखिए। यहाँ पर सुंदर सा जी एक प्यारी शोभा है कि नहरें ढपती नहीं है। कुंज निकुंज में पहली भूमि में नहर ढप जाती है, लेकिन यह नहरें चबच्चे अपने को देखो ऊपर तक दीदार हो रहे हैं, ये देखिए। और इस चौबीस सांस मोहलात पे तो देखो पच्चीस जल की फवारियां उठ ही रही हैं और चौबीस धाराएं गिर रही हैं। तो चौबीस सांस मोहलात की शोभा। दक्षिण तरफ आते हैं, एक बार नक्शा खुल रहा है तो ये देखिए माणिक पहाड़। एक सेकंड थोड़ा वेट करना पड़ेगा, खुल रहा है। ये देखिए माणिक पहाड़ की कितनी प्यारी शोभा दक्षिण दिशा में आई है, बेहद ही विस्तारित। बारह हजार महल, भूमि बारह हजार भूमि, और प्रत्येक भूमि में जाते हैं तो बारह हजार हवेलियों की बारह हजार हार। एक हवेली में जाते हैं तो बारह हजार महल, एक महल में जाते हैं, एक मंदिर में जाते हैं तो बारह हजार कोठरियां। पहले हवेली, एक हवेली में गए बारह हजार हवेलियों की बारह हजार हारों में से, तो उन एक हवेली में बारह हजार महल, एक महल में गए तो बारह हजार मंदिर, और एक मंदिर में गए तो बारह हजार कोठरियां। कोठरियों में भी जो घेर कर थंब आए हैं उनमें भी महल माफक विस्तार। ऐसी भूम दर भूम बारह हजार भूमि, ये टापू महल घेर कर ताल की शोभा और भूम दर भूम गिरता जल, और आखिर में ये महानद। अब इसके बाद आती है शोभा वन की नहरें, पूरा फूलों पत्तियों का वनों का विस्तार, एक एक वृक्ष के ऊपर माणिक पहाड़ की शोभा जैसी हवेली, एक एक वृक्ष पर एक हवेली का विस्तार बिल्कुल माणिक पहाड़ की हवेली जैसा। तो यहाँ पर वन की नहरों की सुंदर शोभा, संपूर्ण जोगबाई फूलों पत्तियों की। तले की भूमिका में अपने को तना, डालियां, नहरें, चबच्चे नजर आ रहे हैं और ऊपर अपने को इसके महल नजर आएंगे। आगे छोटी रांग और फिर ये बड़ी रांग। तो ये सब शोभा देखते हुए पश्चिम तरफ से इन पश्चिम की चौगान की शोभा देखते हुए दूब दलीचे तक पहुँचे। सुंदर साथ जी चौपाई आज यहीं दोहराते हैं। कहीं माहौल मानिक बन पहाड़ के, कई नहरे माहौल बन, माहौल पहाड़ कई सागरों, फिर आए धूप बन अन, फिर आए धूप बन अन। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की जय।